तो दोस्तों, जैसा कि पिछले वीडियो में आपने देखा कि हमने एनिमल कैरेक्टर, एक डॉग का कैरेक्टर कैसे डिजाइन किया था। अब आज इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि किसी भी एनिमल कैरेक्टर को हम मूव करने के लिए उस कैरेक्टर में bone setup किस तरह से करेंगे, ओके, जिससे कि हम उसके बॉडी पार्ट्स को मूव करें या कैरेक्टर को भी मूव कर सकें। अब दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए कुछ ऐसी गलतियां भी बताएंगे जो कई हमारे यूजर्स से या हमारे भाइयों से अगर हो जाती हैं तो उनका क्या सोल्यूशन हो सकता है, यह सब हमने आपको करके बताया है। आपको अगर किसी भी कैरेक्टर या किसी भी एनिमल कैरेक्टर में bone setup करने में प्रॉब्लम अगर आती है तो आपको उसका सोल्यूशन कैसे करना है, यह आपको इस वीडियो में समझ आ जाएगा। तो वीडियो को आखिरी तक ध्यान से देखें और video pasand aaye तो वीडियो like ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए यह tutorial शुरू करते हैं।
तो दोस्तों हमारा कैरेक्टर तैयार है जो कि हमने पिछले वीडियो में आपको बनाना बताया था। इस वीडियो में हम bone setup करेंगे तो हमारा जो कैरेक्टर है उसकी बॉडी से स्टार्ट करेंगे। तो ये जो कैरेक्टर है इसकी बॉडी को हम टच करेंगे, सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर इसकी टाइमलाइन भी सिलेक्ट हो जाती है, ठीक है। अब बॉडी को टच करने के बाद में bone setup का ये जो ऑप्शन है इसको एनेबल करेंगे और बॉडी पर टच कर देते हैं। तो यहाँ पर जैसे ही टच करेंगे तो बॉडी पर एक बोन आ जाएगी, या पर जहाँ भी आप टच करेंगे वहाँ पर बोन ऐड हो जाती है, ठीक है। तो इस बोन को पहले हम सेटअप कर लेते हैं। अब हमारे लिए bone setup करने टाइम पर क्या-क्या मिस्टेक होती हैं जिससे कि हम अपनी bone setup कई लोग कंप्लीट नहीं कर पाते हैं, सही से फिक्स नहीं कर पाते हैं। तो इसे हम सॉल्यूशन भी क्या रहेगा इस वीडियो में सब कुछ बताएंगे जो कि मिस्टेक के साथ में आपको बताएंगे, ठीक है। अब इस बोन को हमने इसकी गर्दन पे लगा दिया क्योंकि हम बॉडी के साथ में गर्दन को हिलाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे लिए नेक्स्ट बोन को जब ऐड करना है तो हमारे लिए पहले बोन को ही सिलेक्ट करना होगा, ठीक है। तो जैसे कि हमने इस बोन को गर्दन का जो हिस्सा दिख रहा है आपको, जैसे कि गर्दन को इसको सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर इसको इनडायरेक्टली आपके लिए दिख रहा है हल्का सा, ठीक है। तो यहाँ पर गर्दन और बॉडी के बीच में हमने एक पॉइंट बना दिया है जो कि बॉडी बोन को हमने वहाँ पर ऐड किया है। और अब हमारे लिए इसकी हेड की बोन एक और ऐड करनी होगी। तो हम पहले जो आपकी फर्स्ट बोन थी उसको सेलेक्ट करके आपको फिर गर्दन के यानी जो हेड के एरिया है उस जगह पर हम ऐड करेंगे एक और नेक्स्ट बोन, ठीक है। तो वहाँ पर ऐड कर दिया है। अब नेक्स्ट आपके लिए यहाँ पर हमारे लिए इसके पैरों में भी बोन देना है क्योंकि पैरों को भी हमें चलाना है। तो बॉडी से ही हमें टच करना पड़ेगा क्योंकि बॉडी इसकी मेन बोन रहेगी। और उसके बाद में हम इसके पैरों तरफ एक बोन और ऐड करेंगे। ध्यान रहे कि आपकी जो बोन, अ, लगाएंगे उसको आपको जो आपकी मेन बोन है उसको आपको पहले सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। तभी आपकी, अ, दूसरी बोन जो ऐड करेंगे उससे कनेक्शन ऑटोमेटिक हो जाएगा, ठीक है। तो हमने दोनों पैरों में इसको सेलेक्ट कर दिया, ठीक है। और जहां पर हमने दोनों पैरों में बोन भी ऐड कर दी है। अब हमारे लिए पीछे यानी टेल में और पीछे के पैरों में ही बोन ऐड करना है। तो हमें क्या करना होगा, फिर से आपकी जो फर्स्ट बोन है उसको सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। फर्स्ट बोन को सेलेक्ट किया और वापस हमने इसकी टेल साइड एक बोन और ऐड कर दी है, ठीक है। एक बोन और ऐड हो गई है। अब इसी बोन से हम इसके पैरों में भी बोन ऐड कर देते हैं, पिछले पैरों में।
तो ये पिछले पैरों में भी हमने ये ऐड कर दिया है। और ये आपको ध्यान रखना होगा कि इसके पैरों का जो सेंटर पॉइंट आपको अपने हिसाब से देखना होगा कि आपको पैरों के किस पॉइंट पर बोन ऐड करेंगे, या आप उसे एडजस्ट भी कर सकते हैं जिससे कि आपका पैर चलने पर आपका पैर बिल्कुल एक जैसा मूव हो, यानी पैर ज़्यादा आगे पीछे बिल्कुल एक जगह पर फिक्स मूव होना चाहिए, ठीक है। तो हम अपने हिसाब से इन बोन्स को फिक्स कर देते हैं, और जो कि मैं मेरे हिसाब से जब जैसे ही डॉग को रन करूँगा, पैरों को मूव करूँगा इसके, तो बिल्कुल एक जगह ही ये मूव हो, ठीक है। इस जगह पे मैं अपने हिसाब से ये बोन एडजस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर हमारी जो बोन कनेक्शन हमने किया है, मगर यहाँ पर इसकी टाइमलाइंस देख सकते हैं कि जो कि बॉडी का जो टाइमलाइन है उस बॉडी टाइमलाइन के अंदर इसकी सारी बोन्स हैं। तो हमारे लिए इसकी जब बोन्स का जो टाइमलाइन है वो सभी को ओपन करके देखते हैं तो सभी का कनेक्शन बिल्कुल सही बना हुआ है। तो इस जो फर्स्ट बोन है उसको ही हम पूरा मूव कर देते हैं और जिससे कि सारा कनेक्शन बाहर आ जाता है। देख, देख सकते हैं कि हमने बोन को बॉडी से बिल्कुल अलग कर दिया है, यानी बाहर कर दिया है। तो इन दोनों को हमने बिल्कुल अलग करेंगे तो बॉडी कोई भी आगे पीछे मूव नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि अभी हमने बोन्स को सभी को बाहर ले आए हैं, ठीक है। इस कनेक्शन के साथ में अब हमारे लिए इसकी बॉडी को कनेक्ट करना होगा और क्या मिस्टेक हुई है हमसे और क्या आपके साथ में हो सकती है, तो वो अब आप ध्यान से समझिएगा, ठीक है। अब जैसे कि दोस्तों इसकी जो टेल बोन जो हमने दी है, अगर इसके साथ में हम इसकी टेल को कनेक्ट करते हैं, यानी पूंछ को अगर इसकी कनेक्ट करेंगे तो आप जैसे ही इसको मूव करेंगे तो देख सकते हैं नीचे की तरफ इसके पैरों में भी मूवमेंट आ रहा है। तो सबसे फर्स्ट गलती हमारी यहाँ पर ये हुई है कि हम अगर टेल को हिलाएंगे, या जैसे कि डॉग टेल को जैसे कि मूव करता है तो उस टाइम पे इसके पैरों में भी मूवमेंट आएगा। तो हमारे लिए यहाँ पर एक बोन और एक्स्ट्रा ऐड करनी होगी। तो हम इसकी जो टेल की बोन है थोड़ा आगे ले लेते हैं और यहाँ पर हम इसकी टेल को टेल बोन को सेलेक्ट रहने देंगे, ठीक है, और उसके बाद में टेल बोन ऐड कर देंगे। मगर इससे पहले हम इसकी जो पैरों की बोन जो थी पिछले पैरों की वो आगे की तरफ आ गई। तो सबसे पहले दोनों को मल्टी सेलेक्ट करके हम पीछे के साइड इसको वापस वैसे ही लगा देते हैं और टेल बोन जो हमारी जो हमने पहले बनाई थी उसको सेलेक्ट करके हम एक बोन और ऐड कर देंगे, ठीक है। ध्यान रहे कि आपको टेल बोन की जो लास्ट में जो बोन ऐड की थी उस बोन को सेलेक्ट करने के बाद ही आपको नेक्स्ट बोन ऐड करना है, ठीक है। तो यहाँ पर इस बोन से अब क्या होगा कि जो बीच वाली जो बोन रह गई है उससे इसके पैरों का कनेक्शन रह जाएगा और जो हमने नई टेल बोन बनाई है उससे इसकी डायरेक्ट जब हम टेल को मूवमेंट देंगे तो सिर्फ टेल ही मूव करेगी, बाकी कोई भी इसके पैरों में मूवमेंट नहीं आएगा, ठीक है। यहाँ पर हमने सभी बोन्स को रीनेम कर दिया है। रीनेम करना आपको ध्यान रखना होगा जिससे कि आप हर एक बोन को ऐड करते टाइम पर आपको प्रॉब्लम ना आए। तो हमने यहाँ पर रीनेम कर दिया है और यहाँ पर हमने अपने प्रोजेक्ट को सेव कर दिया क्योंकि प्रिज्म थ्री डी में क्रैश होने का काफ़ी डर रहता है, इसलिए आप सेव जरूर करते जाएं, ठीक है। अब नेक्स्ट हमें क्या करना है, हमारी जो बोन्स है और बॉडी है इनको कनेक्शन करना है। तो ये जो बॉडी बोन है और इसकी बॉडी का ऑब्जेक्ट है ऊपर की तरफ, तो इस बॉडी बोन में इस बॉडी का ऑब्जेक्ट उठाएंगे और बॉडी बोन्स के अंदर इसके बॉडी का ऑब्जेक्ट को एंटर कर देंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं कनेक्शन बिल्कुल फिक्स हुए हैं क्योंकि बॉडी बोन को हम सेलेक्ट करके जब हम मूव करते हैं तो इसकी बॉडी भी साथ में ऑटोमेटिक ड्रैग होती है, ठीक है।
अब नेक्स्ट हमारे लिए इसकी गर्दन, पैर और इसकी टेल का सभी का कनेक्शन जिनकी बोन्स के साथ में करना होगा। मगर हमारे साथ में यहाँ पर एक गलती और हुई है कि इसकी जो नेक है, नेक के साथ में हमारे लिए इसके हेड की जो बोन्स है वो ऐड हुई है। तो यहाँ पर हमारे लिए एक बोन और ऐड करनी होगी। जैसे कि हम बॉडी जो है सबसे पहले इसको पहले पीछे की तरफ लेकर आना होगा। तो हम इसके लिए बॉडी को थोड़ा पीछे की तरफ ले आते हैं, जिससे कि हम यहाँ पर गर्दन की जो बोन्स है उसके साथ में एक बोन और ऐड करेंगे, जिससे इसके लिए अच्छा स्पेस मिल सके, ठीक है। तो इसको हम पीछे की तरफ ले आते हैं बॉडी बॉडी बोन को, ठीक है। तो यहाँ पर हम जब बॉडी बोन को पीछे की तरफ लाएंगे तो इसकी बॉडी भी साथ में आ जाती है। तो हम इसके लिए आसानी से इसके बॉडी का ऑब्जेक्ट जो है उसको सेलेक्ट करके वापस उसी जगह पर ले आते हैं। मगर इसके बॉडी का सॉरी जो बोन्स है उसका स्ट्रक्चर थोड़ा सा बिगड़ रहा है। तो क्या करना होगा, हम इसकी बोन्स को जहाँ पर पहले थी उसी जगह पर वापस रख देते हैं। आगे की बोन्स जो पैरों की थी उनको सेलेक्ट करके, और साथ में इसकी जो नेक्स्ट जो बोन थी जो कि हमने पहले टेल बोन बनाई थी उसको भी वापस ले आते हैं, यानी पैरों के जो बोन्स है वापस वहीं पर रख देते हैं, ठीक है। जैसे कि इसका बॉडी सॉरी बोन्स का जो स्ट्रक्चर है काफ़ी ठीक हो जाए, ठीक है। अब हमारे लिए क्या करना हो, जो नेक है, नेक का जो लास्ट एरिया दिख रहा है जो कि बॉडी के अंदर, उसी पर ही हम इसकी जो नेक बोन थी उसको रख देंगे, ठीक है। और नेक बोन को सेलेक्ट करेंगे और दोबारा से एक और हेड बोन क्रिएट कर देंगे, जो कि इसके हेड के पॉइंट पर, यानी इसका जो हेड है और नेक है इसके दोनों के सेंटर में हम एक बोन ऐड कर देते हैं। जैसे कि हमने एक नई बोन ऐड की है, तो हमसे एक और ये मिस्टेक हुई थी, तो यहाँ पर हमने इस मिस्टेक को दूर किया, जिससे कि हम नेक को अलग से मूव करें और हेड को अलग से मूव कर पाएंगे। तो हमने यहाँ पर इसकी नेक बोन को भी हम नेम कर देते हैं, जो कि नेक बोन के अलावा हम एन बोन नाम से कर देते हैं, जो कि इसकी हेड बोन है। आप चाहे कोई भी नाम रख सकते हैं अपनी बोन्स वगैरह का। ओके, अब हमारे लिए क्या करना है, इसका जो पैरों का ऑब्जेक्ट है इसके पैरों के बोन के साथ में अटैच करना है, और जो हेड है हेड के बोन के साथ में अटैच करना है। तो यहाँ पर हमारे लिए हर एक पार्ट्स को इसकी बोन्स के साथ में अटैच करना होगा। तो अब आप ये समझ गए होंगे कि बॉडी के बोन्स को ऐड करने के लिए हमें स्ट्रक्चर किस तरह से क्रिएट करने होते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि ये टेल है इसकी, तो इस टेल बोन में हमारे लिए टेल, टेल का जो ऑब्जेक्ट है उसको मूव कर देना है। तो टेल बोन में पहुंच जाएगा तो इसकी जो टेल है काफ़ी अच्छी तरह से वर्क कर रही है, ठीक है। अब हमारे लिए क्या करना है, इसकी जो नेक बोन है, नेक बोन के साथ में इसकी नेक को कनेक्ट करना होगा, जिससे कि हम इसको अप डाउन करेंगे तो काफ़ी परफेक्ट वर्क करे, ठीक है। तो नेक बोन को सेलेक्ट किया और नेक ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट किया, ऑब्जेक्ट को उठाकर नेक बोन के अंदर एंटर कर देते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं मूव करने पर ये काफ़ी परफेक्ट वर्क कर रही है, ठीक है। तो इसलिए जो नेक है, नेक के बोन हमने अलग की है और हेड की बोन अलग की है। अब हमारे लिए इसकी हेड बोन को सॉरी इसके हेड बोन में इसके हेड ऑब्जेक्ट को उठाएंगे और एन बोन में एंटर कर देंगे, जो कि इसकी हेड बोन थी, ठीक है। तो इसका कनेक्शन भी कंप्लीट हो गया है। मगर अब हमारे साथ में एक मिस्टेक और हुई है, जो कि इसकी जब जो हमने इसकी बनाई है जो कि हेड के साथ में कनेक्ट रहना चाहिए, तो इसकी हेड को पहले हम अंडू करके बाहर कर लेते हैं।
और यहाँ पर इसकी जो जॉब है ऊपर की तरफ, इसको हम पहले एक बार उठाकर छोड़ देते हैं बाहर की तरफ, तो ये डायरेक्ट नीचे आ जाती है, ठीक है। तो इसकी जॉब जो है वो हेड के साथ में हम मूव, इसमें मूव कर देते हैं हेड इसके ऑब्जेक्ट ग्रुप में, ठीक है। तो यहाँ पर अब इसको हेड ग्रुप को उठाएंगे और इसकी एन वन में डाल देते हैं, ओके। तो अब ये परफेक्ट वर्क कर रहा है। मगर यहाँ पर हमारे साथ में अब एक मिस्टेक और हुई है कि हम इसकी जॉब को अलग से अगर मूव करवाएं तो वो कैसे करवाएंगे। तो इसके लिए हमारे लिए एक बोन और ऐड करनी होगी जो कि इसके जॉब को कंट्रोल करेगी। तो यहाँ पर हमारे लिए सिंपल इसकी हेड बोन जो है, जो कि एन बोन नाम से हमने रीनेम की है, इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर जो बोन ऑप्शन है इसको एनेबल करके इसकी जॉब के तरफ एक बोन और ऐड कर देते हैं, ओके। तो यहाँ पर ऐड कर दी है, बिल्कुल सेंटर में हुई है और इसके लिए जॉब बोन नाम से रीनेम कर देते हैं। अब हमारे लिए क्या करना होगा, इसकी जॉब बोन में इसकी जॉब को एंटर करना होगा। तो इसके head bone sorry head object को ओपन करेंगे, यहाँ पर इसको फाइंड करते हैं और इसकी जॉब बोन जो है इसमें इसको एंटर कर देंगे इसकी जॉब को, ठीक है। तो जॉब को बोन के साथ कनेक्ट करके ये काफ़ी परफेक्ट वर्क कर रही है और काफ़ी अच्छी भी लग रही है, ठीक है। तो ये हो चुका है पूरी बॉडी का कनेक्शन। और इसी तरह से दोस्तों जैसे कि पैरों का कनेक्शन करना है तो हर एक पैर की बोन्स में आपको पैरों के ऑब्जेक्ट मूव करके कनेक्ट करते जाना है और इस तरह से हमने अपने कनेक्शन इसका पूरा कर लिया है, ओके। तो यहाँ पर अब आपको अपने कैरेक्टर को या अपने ऑब्जेक्ट को मूव किस तरह से करना है, तो इसके लिए आप हमारे ये tutorial देख सकते हैं, जिससे कि आपको अच्छी तरह समझ आ जाए कि किस तरह से हम फ्रेम का यूज करके अपने कैरेक्टर को मूव कर सकते हैं और animation videos वगैरह क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पर सिंपल मैं एक छोटा सा एक वॉकिंग का वॉक का, जैसे कि हमारे पपी जो है इसको चलाने का एक छोटा सा मूवमेंट भी बना रहा हूँ। तो यहाँ पर इसके हर एक पैर में कितना मूवमेंट बनाना है ये आपको फ्रेम में समझना होगा, क्योंकि हर एक फ्रेम में जैसे कि एक सेकंड का अगर आप फ्रेम बना रहे हैं, एक सेकंड का वीडियो बना रहे हैं, तो उसमें आपको लगभग 25 से 30 फ्रेम का यूज करना होगा। ये बात आप ध्यान रखिए। जैसे कि मैं इसमें लगभग लगभग 100 फ्रेम का यूज करने के अंदर अंदर में ही, 100 फ्रेम के अंदर में ही इसका एक छोटा सा मूवमेंट बना रहा हूँ जो लगभग 100 से 150 फ्रेम के अंदर अंदर वर्क करेगा, ठीक है। तो इसके चारों पैरों में हमने कुछ मूवमेंट इस तरह से दिया है, जैसे कि एक पैर के बाद दूसरा पैर कहाँ पर आएगा, तो ये मूवमेंट चलने वाला जो वॉकिंग टाइम है ये आपको ध्यान रखना होगा कि किस तरह से डॉगी वर्क वॉक करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ये छोटा सा एक मूवमेंट बनाया है और यहाँ पर अब मैं चाहता हूँ इसकी जो माउथ है जब ये ओपन करेगा तो यहाँ पर मैं इसकी जो टंग है, जो कि इसकी जीभ है, वो बाहर निकाले, क्योंकि एनिमल्स में, डॉग में ये नॉर्मली होता है, ठीक है। तो हम चाहते हैं कि इसकी एक टंग बनाए। तो सिंपल एक मैंने यहाँ पर स्फीयर लिया और इसको थोड़ा सा मॉडिफाई किया और मॉडिफाई करके इसको हम यहाँ पर इसके माउथ में इस तरह से रख देते हैं और इसका कलर ये चेंज कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अब इसकी जो टंग बाहर आ रही है और इसकी जाब का जो बोन है इसमें भी हमने जो मूवमेंट दिया है, जो कि इसके माउथ ओपन होगा तो इसकी जो जुबान है वो बाहर आनी चाहिए।
तो इसके लिए ये ध्यान रखना होगा कि जब ये माउथ ओपन होगा वो किस टाइम पर ओपन होता है और वो किस फ्रेम पर माउथ ओपन होता है। तो उसी फ्रेम के साथ में आपको अपनी ये जो टंग बनाई है, जीभ बनाई है, इसको बाहर निकालने का मूवमेंट आपको बनाना है। तो ये भी हमने कंप्लीट कर दिया है। तो यहाँ पर हमारा पूरा एनिमेशन कंप्लीट हो चुका है और साथ में परफेक्ट bone setup के साथ में हमारा एक डॉकी का पूरा हमने एक एनिमेशन वीडियो छोटा सा बना दिया है। और यहाँ पर इसकी जो टेक्सचर्स वगैरह देकर कुछ हमने वीडियो कुछ इस तरह से छोटी सी बनाई थी। तो आशा करते हैं दोस्तों आपके लिए हमारे इस वीडियो से काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा, bone setup आपके लिए अच्छी तरह आ गया होगा। ज़रूरी नहीं कि आप एनिमल्स का कैरेक्टर ही बनाएं, किसी भी तरह का कैरेक्टर अगर बनाते हैं तो आप हमारा पिछले वीडियो देखिए जिसमें हमने बॉडी पार्ट्स को बनाने का अच्छी तरह से वर्क किया है। और साथ में इस वीडियो में आप अच्छी तरह जान गए होंगे कि bone setup भी किस तरह से कर सकते हैं। आप किसी भी ऑब्जेक्ट में, किसी भी कैरेक्टर में, चाहे वो ह्यूमन कैरेक्टर हो चाहे एनिमल कैरेक्टर हो, उसमें आपको bone setup किस तरह से करना है, मूवमेंट किस तरह से देना है, ये सब आपको अच्छी तरह समझ आ गया होगा। हमारे पिछले कई ट्यूटोरियल्स हैं, आप चाहें तो वो देख सकते हैं। और आप हमारे अगर 3D animation character वगैरह अगर आप प्रिज्म 3D एप्लीकेशन से animation videos बनाते हैं तो आप वो कैरेक्टर हमारे वेब पेज पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। वेब पेज का लिंक दोस्तों आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो जाइए चेक कीजिए और बेफिक्र होकर आप उन्हें अपनी animation videos में यूज़ कर सकते हैं। तो अंत तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।